सबसे पहले varnamala. varnamala के अंतर्गत सबसे पहले इस पॉइंट को हम जान लेते हैं। भाषा की जब सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है और इस ध्वनि को वर्ण कहते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है और इस ध्वनि को वर्ण कहते हैं। मतलब ध्वनि को वर्ण कहा जाता है, यहाँ पर सिर्फ ये मतलब है इसका। आगे अगर बात करें तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को, जो वर्णों का व्यवस्थित समूह होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं varnamala. varnamala, वर्णों के व्यवस्थित समूह को varnamala कहते हैं। अब अगर बात करें hindi varnamala में कुल जो वर्ण होते हैं वो बावन होते हैं और कौन-कौन से होते हैं वो भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करवा देंगे। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए आगे देख लेते हैं varnamala को कितने भागों में बांटा गया है। तो ये सब जानते हैं varnamala को कितने भागों में बांटा गया, तो ये दो भागों में बांटा गया है, स्वर और व्यंजन। स्वर अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वर्ण स्वतंत्रता से बोले जाते हैं उन्हें स्वर कहते हैं। जो वर्ण स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। अगर स्वर के प्रकार की बात करें तो आप देख सकते हैं मूल स्वर कहें, चाहे ह्रस्व स्वर कहें, चाहे लघु स्वर कहें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो होते हैं तो कौन कौन से होते हैं, तो ये एक मात्रा वाले जो होते हैं ये होते हैं, आप देख सकते हैं छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ, रीर, ये हो गए मूल स्वर या लघु स्वर। आगे अगर दीर्घ स्वर की बात करें तो दो मात्रा वाले जैसे बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, इसके अलावा ए, ऐ, ओ, औ, ये जो हैं आपके दीर्घ स्वर हैं। लुप्त स्वर की अगर बात करें तो तीन मात्रा जैसे ओम, तो जो यहाँ पर ओम है तो ये जो है आपका लुप्त स्वर हो गया। जहाँ कोई भी बोलते हैं सिंपली ओम बोलते हैं, यहाँ पर जो ऊ लिखा जाता है ये एक तरीके से लुप्त होता है, तो ये जो हो गया लुप्त स्वर हो गया। अगर आगे बात करें जिन स्वरों के उच्चारण में बहुत कम समय लगता है उन्हें मूल स्वर कहते हैं। इसे याद रखना है किस तरीके से आप याद रखेंगे, तो जैसे छोटा आ है, छोटी ई है, छोटा ऊ है और रेर है, तो जब आप इसे बोलेंगे तो इसमें बहुत कम समय लगेगा और कम समय लगेगा तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ये हो गया मूल स्वर। अगर दीर्घ स्वर की बात करें, जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों से अधिक समय लगता है, ह्रस्व मतलब मूल स्वर, तो मूल स्वरों से जिनमें अधिक समय लगे उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। जैसे बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, इस तरह से ऊपर ये आपके दिए गए हैं, ये भी आप एक बार फिर से देख लें। और आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। नीचे आप देख सकते हैं आज जिन स्वरों के उच्चारण में अधिक समय लगता है, जिनमें बहुत ज्यादा समय लगता है, तो उन्हें क्या बोलते हैं, उन्हें बोलते हैं लुप्त स्वर। क्या बोलते हैं? लुप्त स्वर। जैसे ओम, तो ओम है, जब आप इसे बोलेंगे तो यहाँ पर कुछ ज्यादा समय लग रहा है, इसलिए ये हो गया आपका लुप्त स्वर। तो आगे देख लेते हैं, स्वरों की संख्या ग्यारह होती है, बा आयोग बा स्वर दो होते हैं, कुल यहाँ पर तेरह स्वर होते हैं। और स्वर तेरह कौन कौन से होते हैं तो आप देख लें, छोटा आ बड़ा आ, छोटी ई बड़ी ई, छोटा ऊ बड़ा ऊ, रिर, ए ऐ ओ औ। और जो अंग और आह है आपका, ये जो है आयोग बाह स्वर है। तो दोस्तों ऊपर था मतलब वहां पर स्वरों का प्रकार दिया गया था। अब स्वरों का वर्गीकरण देख लेते हैं। तो मूल स्वर, ह्रस्व स्वर या लघु स्वर, तो ये दिए गए थे वहां पर, ये चार दिए गए थे। दीर्घ स्वर ये दिए गए थे सात। आगे यहाँ पर जो है आपका है दीर्घ संधि स्वर या सजातीय स्वर, तो यहाँ पर दिया गया है बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा उ, तो ये जो है आपके दीर्घ संधि स्वर या सजातीय स्वर होते हैं। आगे संयुक्त स्वर या विजातीय स्वर, तो ये हैं ए आई ओ औ, तो ये जो है आपके चार हो गए। आगे अगर बात करें इनका निर्माण, मतलब संयुक्त स्वर या स्वरों का निर्माण, आगे आप देख सकते हैं छोटा आ और छोटी ई, ये मिलकर क्या बनते हैं, छोटा ए, मतलब ए बनता है। छोटा आ प्लस छोटी ई बराबर ए, फिर छोटा आ प्लस ए बराबर आए, तो यहाँ पर मात्रा लग जाएगी ए में। तो अगर आगे बात करें तो आप देख सकते हैं छोटा आ प्लस उ, तो ये मिलकर क्या बनते हैं ओ, और छोटा आ प्लस ओ मिलकर क्या बनते हैं आओ। तो ये आप उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे किस तरह से इनका निर्माण होता है, मतलब संयुक्त स्वरों का। तो आगे अगर बात करें तो यहाँ पर स्वरों का उच्चारण स्थान दिया गया है, मतलब जो कंठे स्वर है तो यहाँ पर आ और आ, छोटा आ बड़ा आ होता है। अगर तालव्य स्वर की बात करें छोटी ई बड़ी ई, ओष्ठ स्वर उ और उ, मतलब छोटा उ बड़ा उ, मूर्धन्य स्वर है आपका रेर। अगर आगे बात करें तो कंठ तालव्य स्वर ए और ऐ, तो ये आपका हो गया कंठ तालव्य स्वर। अगर कंठ ओष्ठ स्वर की बात करें तो ओ और औ, तो ये आपका कंठ ओष्ठ स्वर हो गया। आगे अगर बात करें तो जीभ के आधार पर यहाँ पर दिया गया है स्वरों का उच्चारण स्थान, तो ये दिया गया है। अग्र स्वर आपके कौन से होते हैं, तो ये चार होते हैं, ई ई ए ऐ। मध्य स्वर कौन से होते हैं, तो छोटा आ मध्य स्वर आपका हो गया। आगे पश्च स्वर बड़ा आ छोटा उ बड़ा उ ओ और औ, तो ये आपके पश्च स्वर हो गए। ये टोटल पांच होते हैं, मध्य स्वर एक होता है और अग्र स्वर चार होते हैं। आगे देख लेते हैं दोस्तों, स्वर के बाद हमारा आ जाता है व्यंजन। तो व्यंजन का भी यहाँ पर वर्गीकरण दिया गया है। तो बर ये जो होता है व्यंजन होता क्या है, जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। मतलब ऐसे शब्द जो बिना किसी स्वर की सहायता से न बोले जा सकते हैं, मतलब जहां पर स्वर की आवश्यकता जरूर होती है जिसे बोलने के लिए, तो वहां पर जो होता है व्यंजन होता है, मतलब उसे व्यंजन कहते हैं। और ये जो होते हैं टोटल छह प्रकार के होते हैं। तो अब कौन कौन से छह प्रकार के होते हैं ये देख लेते हैं। जैसे स्पर्शी या स्पर्श व्यंजन, तो का से लेकर माँ तक जो होते हैं आपके स्पर्श व्यंजन होते हैं, और ये टोटल होते हैं आपके पच्चीस। अगर आगे बात करें तो उच्छित या द्विगुण व्यंजन, तो ये होते हैं णा और ढा, तो ये जो है आपके उच्छिप्त या द्विगुण व्यंजन हो गए। आगे अनुनासिक या नासिक, तो ये कौन से होते हैं, मतलब आपके जो यहाँ पर टोटल पांच वर्ग होते हैं, तो पांचों वर्ग में मतलब आपके जो ऐसे यहाँ पर जो पांच वर्ग बनते हैं, तो पांच वर्ग में यहाँ पर जो आपका पांचवा जो होगा तो वो यहाँ पर कहलाता है अनुनासिक या नासिक। जैसे यहाँ पर कोई भी वर्ड आए तो वो आपका यहाँ पर अनुनासिक या नासिक कहलाएगा। इसी तरह से आपके आते कौन कौन से हैं, तो यहाँ पर आता है णा, वा, फिर णा, फिर न, फिर मा। तो इसके बाद अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन में आपके चार आते हैं, कौन कौन से आते हैं, तो या, र, ल और व। तो ऊष्म व्यंजन, इसके बाद अगर ऊष्म व्यंजन को देखें तो आप देख सकते हैं ऊष्म व्यंजन या इसे संघर्षी व्यंजन बोलते हैं, एक ही बात है। तो इसमें सा, स, स और हा, तो ये चार आपके हो गए। अगर आगे बात करें संयुक्त व्यंजन की, तो संयुक्त व्यंजन में छा से छतरी वाला छा, त्र, ज्ञ और स्र, तो इस तरह से आपके ये हो गए टोटल चार संयुक्त व्यंजन में। इसके आगे यहाँ पर वर्ग तालिका दी गई है, तो वर्ग तालिका में ये गलत बन गया था यहाँ पे, तो इससे आपको मतलब नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्ग तालिका दी गई है, क वर्ग दिया गया है, क, ख, ग, घ, ण, तो इसके आगे दिया गया है च वर्ग, च, छ, ज, झ, व, फिर ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, तो इस तरह से ये दिए गए हैं। आगे आप देख सकते हैं, और इन्हें बोलते क्या है ये भी आप देख सकते हैं। ये जो का से शुरू होता है ये होते हैं कंठ व्यंजन, और च वर्ग जो होता है आपका इसे बोलते हैं तालव्य व्यंजन, और जो आपका ट वर्ग होता है इसे मूर्धन्य व्यंजन, और त वर्ग होता है ये होता है दंत व्यंजन, और जो प वर्ग होता है वो होता है ओष्ठ व्यंजन। तो इस तरह से ये आपके हो गए। अगर आगे बात करें तो यहाँ पर अल्प प्राण, अल्प प्राण क्या होता है, तो प्रत्येक वर्ग में एक, तीन एवं पांचवा वर्ण जो है वो अल्प प्राण कहलाता है। प्रत्येक वर्ग का एक, तीन, पांच, मतलब अगर का वर्ग की बात करें तो एक यानी का और जो गा और पांच यानी डा, तो ये जो हो गए आपके अल्प प्राण हो गए। तो अगर इसके आगे बात करें तो महाप्राण, महाप्राण क्या होते हैं, प्रत्येक वर्ग का दो कामा चार, मतलब दो हो या चार हो, ये जो वर्ण हैं ये जो हैं या ये कहलाते हैं आपके महाप्राण। तो महाप्राण अब देख लेते हैं कौन कौन से हैं। जैसे प्रत्येक वर्ग में दूसरा और चौथा, तो दूसरा आपका हो गया खा और चौथा हो गया घा, अगर का वर्ग में बात करें। इसी तरह से चा वर्ग में छा और झा, तो इस तरह से आपके कौन से हो जाएंगे, तो ये आपके हो जाएंगे महाप्राण। अगर आगे बात करें दोस्तों तो यहाँ पर अघोष, अघोष वर्ण कौन से होते हैं, तो प्रत्येक वर्ग का पहला एवं दूसरा जो वर्ण होता है अघोष कहलाता है, पहला और दूसरा। तो क वर्ग में सिंपली हो गया क और खा अघोष वर्ण, च वर्ग में च छा, ट वर्ग में टा ठा, त वर्ग में ता था, प वर्ग में पा फा। तो इस तरह से आपके अघोष हो गए। आगे अगर सघोष या घोष, सघोष या घोष एक ही बात होती है। अगर इसकी बात करें तो तीसरा चौथा पांचवा, ये आप समझ सकते हैं, तीसरा चौथा और पांचवा, मतलब प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा ये जो आपका होता है सघोष या घोष, इसे ये बोलते हैं। तो तीसरा आपका यहाँ पर गा घा णा, जा झा वा, तो इस तरह से आपके ये पांचों वर्ग के हो जाएंगे। ये जो है आपके, मैंने अभी बताया आपको, तीसरा चौथा पांचवा जो वर्ण है ये सघोष या घोष वर्ण कहलाता है। आगे आप देख ले अंतस्थ व्यंजन या र ल बा, इन्हें अल्प प्राण और सघोष भी बोलते हैं। आगे अर्धस्वर या और वा, पार्श्विक व्यंजन ये कौन से होते हैं, ये होता है ला। और लुंठित व्यंजन ये कौन से होते हैं, ये होते हैं रा। अगर उसमें या संघर्षी व्यंजन की बात करें तो सा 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 और हा, जिसमें सा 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 महाप्राण या अघोष और जो हा है आपका ये महाप्राण सघोष होता है। अगर आगे बात करें तो संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन में छा त्रा ज्ञा स्रा, तो ये आपके हो गए संयुक्त व्यंजन। और संयुक्त व्यंजनों का निर्माण किस तरह से होता है, संयुक्त मतलब किसी दो चीजों से मिलकर बनना, दो या दो से अधिक चीजों से मिलकर बनना। तो यहाँ पर जो संयुक्त व्यंजनों का निर्माण किस तरह से हो रहा है, तो का और सा से यहाँ पर हो रहा है छा का निर्माण, ता और रा से यहाँ पर हो रहा है त्रा का निर्माण, जा और वहां से हो रहा है ज्ञा का निर्माण, सा और रा से हो रहा है यहाँ पर सरा का निर्माण। तो इस तरह से संयुक्त व्यंजनों का ये निर्माण हो गया। अगर आगे दोस्तों बात करें तो एक नज़र में हम varnamala को यहाँ पर देख लेते हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर जो स्वरों की संख्या होती है वो होती है ग्यारह और आयोग बाद स्वर होते हैं दो। तो इस तरह से टोटल आपके हो गए तेरह स्वर। अगर आगे बात करें तो स्पर्शी व्यंजन टोटल पच्चीस, द्विगुण व्यंजन यहाँ पर दो और अंतस्थ व्यंजन जो होते हैं वो होते हैं चार और उसमें व्यंजनों की संख्या होती है चार और संयुक्त व्यंजनों की संख्या चार। तो इस तरह से आपके जब आप इसे टोटल जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा बावन, मतलब कुल वर्णों की संख्या यहाँ पर हो जाएगी बावन। सबसे पहले sandhi में क्या होता है, sandhi मतलब कहते किसे हैं, तो दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं, sandhi कहते हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाला जो परिवर्तन है वह sandhi कहलाता है। जैसे ये उदाहरण है विद्या प्लस अर्थी, तो मतलब ये यहाँ पर दो शब्द दिए गए हैं, मतलब दो वर्ण दिए गए हैं। तो यहाँ पर इन दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन हुआ है, जो नया शब्द बनकर आया है हमारा विद्यार्थी, तो यहाँ पर जो है यह sandhi हो गया है। जैसे विद्या में बड़ा आ और अर्थी में आ छोटा आ, तो बड़ा आ प्लस छोटा आ बराबर बड़ा आ बना है। इस तरह से आपका ये विद्यार्थी हो गया। तो ये जो परिवर्तन है आपका sandhi कहलाता है। उम्मीद है आप सभी को समझ में आ रहा होगा। और जैसे इसी तरह विद्यार्थी की तरह शिक्षार्थी, मतलब शिक्षा, शिक्षा में बड़ा आ प्लस अर्थी, अर्थी में छोटा आ, शिक्षार्थी, इस तरह ये नया शब्द बन गया। तो ये आपका हो गया sandhi दोस्तों।
और sandhi के प्रकार या भेद, sandhi कितने प्रकार की होती है या sandhi के भेद कौन कौन से होते हैं, एक ही बात है दोस्तों। तो ये जो है तीन प्रकार की होती है sandhi, तीन प्रकार की होती है, स्वर sandhi, vyanjan sandhi, visarg sandhi. तो ये तीन प्रकार की आपकी sandhi हो गई और इनको हम आपको डिस्कस कर देंगे डिटेल में, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। तो लास्ट तक बने रहिएगा। swar sandhi क्या होता है? स्वर के बाद स्वर, अर्थात दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन को swar sandhi कहते हैं। मतलब जहां पर दो स्वर मिलकर कोई परिवर्तन करते हैं तो वहां पर क्या होता है, swar sandhi होती है। swar sandhi के भी प्रकार होते हैं, इसके अंदर भी प्रकार होते हैं swar sandhi के। तो swar sandhi कितने प्रकार की होती है? तो ये पांच प्रकार की होती है। अब कौन कौन सी होती है, बात ये आती है। तो दीर्घ sandhi, सबसे पहले दीर्घ sandhi. दीर्घ sandhi में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ओ। गुण sandhi में ए, ओ, रेर। तो अभी हम इसको आपको डिटेल में समझाएंगे, लास्ट तक बने रहिएगा। वृद्धि sandhi, वृद्धि sandhi में आए और आओ ये हो गई, और आय में यहाँ पर आय की मात्रा दी है और औ की मात्रा दी है। आय और औ की मात्रा दूसरे बाद तीसरे अक्षर पर हो तब। तो दोस्तों इसके आगे देख लेते हैं अयादि sandhi. अयादि sandhi यदि तीन अक्षरों के बीच या या व हो तो वहां पर अयादि sandhi होती है। तो दोस्तों सबसे पहले दीर्घ sandhi को डिस्कस कर लेते हैं एकदम डिटेल में, मतलब ऐसा समझ लेते हैं कि आप कभी ना भूलें। तो दोस्तों चलिए दीर्घ sandhi देखते हैं। यदि छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, उ और उ के बाद समान स्वर आए तो इन दोनों को मिलाकर दीर्घ कर देते हैं। मतलब छोटा आ आए प्लस फिर एक बार छोटा आए, तो इसे क्या कर देंगे, दीर्घ में कर देंगे। तो दीर्घ में कैसे करेंगे, छोटा आ प्लस छोटा आ बराबर बड़ा आ कर देंगे, ये आपका हो गया दीर्घ में। इसी तरह छोटी ई आए प्लस छोटी ई आए तो इसे क्या कर देंगे, बड़ी ई कर देंगे। अगर बात करें तो छोटी ई आए, अगर इसके बाद बड़ी ई आ गई तो इसे भी यहाँ पर बड़ी ई में ही बदलेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं प्रथम नियम यहाँ पर दिया गया है, जैसे छोटा आ प्लस बड़ा आ आ गया तो भी बड़ा आ बनेगा, बड़ा आ प्लस छोटा आ आ गया तो भी बड़ा आ बनेगा, अगर बड़ा आ प्लस बड़ा आ आ गया तो भी बड़ा आ बनेगा। तो इसके कुछ उदाहरण देख लेते हैं। जैसे शिक्षार्थी, शिक्षार्थी में यहाँ पर पहले बड़ा आ आया है फिर छोटा आ, तो इस तरह से बन गया ये शिक्षार्थी का शिक्षा प्लस अर्थी। विद्यार्थी में विद्या प्लस अर्थी। शिवालय में यहाँ पर पहले छोटा आ आया है फिर बड़ा आ आया है, शिव प्लस आलय, तो शिव प्लस आलय शिवालय। महात्मा में पहले बड़ा आ आया है बाद भी बड़ा आया है, तो यहाँ पर बड़ा आ बन गया। ये जो है तीसरा नियम है आपका, प्रथम नियम का जो तीसरा चरण है उसका यहाँ पर है। इसी तरह से परमार्थ, परम प्लस अर्थ, मतलब दोनों में यहाँ पर छोटा आ आया हुआ है, लेकिन जब ये दोनों मिले तो क्या बन गया, ये बन गया बड़ा आ। तो दोस्तों ये बन गया बड़ा आ। अब अपवाद क्या है इसके, तो सत्याग्रह, सत्याग्रह में सत्य प्लस आग्रह, तो ये कुछ इनके अपवाद हैं, जैसे सत्याग्रह, दैत्यरी और दिशांतर, तो ये कुछ अपवाद हो गए। अब द्वितीय नियम क्या है, ई प्लस ई, फिर बड़ी ई प्लस छोटी ई, फिर बड़ी ई प्लस बड़ी ई, तो इनके मेल से क्या बनेगा, इनमें सब में बड़ी ई ही बनेगा। उदाहरण हरीश, तो यहाँ पर हरि प्लस ईस, मतलब छोटी ई प्लस बड़ी ई, क्या बन गया, हरीश। हरीश में अगर देखा जाए तो यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा है, तो बड़ी ई। तो इसी तरह से आपके उदाहरण दिए गए जैसे रविंद्र, गिरीश, कपीश, रवीश। तो दोस्तों आगे देख लेते हैं जिसका तृतीयक नियम है उ प्लस उ, मतलब छोटा उ प्लस छोटा उ क्या बन गया, बड़ा उ, और बड़ा उ प्लस छोटा उ बड़ा उ, बड़ा उ प्लस बड़ा उ बड़ा उ, तो इस तरह से ये बन गया। उदाहरण यहाँ पर देख लेते हैं, गुरु प्लस उपदेश, गुरुपदेश, मतलब यहाँ पर बड़ा उ प्लस छोटा उ, तो ये मिलकर क्या बन गया, बड़ा उ प्लस छोटा उ क्या बन गया, ये बन गया बड़ा उ। तो इस तरह से गुरुपदेश। इसी तरह से बदुत्सव, लघुर्मी, लघुत्तर, तो ये आपके उदाहरण हैं। आगे आ गया आपका संधि नंबर दो, गुण संधि। ये swar sandhi में अभी चल रहे हैं, swar sandhi के भी प्रकार जो हैं उनके अंदर हम चल रहे हैं। तो ये swar sandhi का प्रकार है। दूसरा गुण संधि। गुण संधि में क्या होता है, यदि छोटा आ और बड़ा आ के बाद छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, रीर स्वर आए तो इन दोनों को मिलाकर क्रमशः क्या बन जाता है, तो ये देख लेते हैं। जैसे छोटा आ या बड़ा आ के बाद छोटी ई या बड़ी ई आ गई तो बनेगा ए। अगर छोटा आ और बड़ा आ के बाद उ या छोटा उ आ गया, मतलब छोटा उ या बड़ा उ, इनमें से कोई भी आ गया तो क्या बनेगा, तो बनेगा ओ। और छोटा आ और बड़ा आ के बाद अगर रीर आ गया तो बनेगा अर, और यहाँ पर अर या यहाँ पर र की ये वाली मात्रा, तो ये यहाँ पर बन जाएगा। यहाँ पर दिया गया है कि छोटी ए यानी छोटी ए की जो मात्रा है दूसरे या तीसरे अक्षर पर आ जाती है तो वह गुण संधि होती है। अगर ए की मात्रा जो है दूसरे या तीसरे अक्षर पर आ जाए तो वहां पर क्या होती है, गुण संधि। जैसे सुरेंद्र में आप देखें तो दूसरे अक्षर पर यहाँ पर ए की मात्रा ये जो है वो आ गई है, तो यहाँ पर क्या हो गया, गुण संधि। अगला महेंद्र, सुरेश, नरेश, इनमें आप देखेंगे इनमें भी दूसरे नंबर पर आ रही है। कमलेश में यहाँ पर तीसरे नंबर पर आ रही है, लेकिन नियम क्या कहता है, नियम कहता है कि अगर दूसरे या तीसरे अक्षर पर आ जाती है तो गुण संधि हो, तो यहाँ पर भी गुण संधि। अगला राकेश, रमेश, इसमें दो नंबर पर है तो ये भी हो गई। अगला नियम यहाँ पर ओ का नियम है। ओ का क्या नियम है, जैसे महोदय में महा प्लस उदय, तो यहाँ पर बड़ा आ प्लस छोटा उ बराबर ओ बना है, तो यहाँ पर हो गया महोदय। इसी तरह परोपकार, परोपकार में छोटा आ प्लस उ बराबर क्या बना, ओ बना। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी आपको ये नियम भी बताए थे। ये देखिए यहाँ पर ये नियम दिया गया है, छोटा आ प्लस बड़ा आ प्लस, अगर इनमें आ गया मतलब छोटा आ और बड़ा आ के बाद अगर छोटा उ और बड़ा उ आ गया तो यहाँ पर ओ बन जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद आ रहा होगा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों आगे आप देख लें अर, जो यहाँ पर अर या यहाँ पर ये जो मात्रा होती है इसका जो नियम है। सप्तर्षि में क्या होता है, सप्त प्लस ऋषि, तो सप्तर्षि में क्या होता है, अ प्लस ऋ बराबर अर, तो यहाँ पर ये बन गया। इसी तरह महर्षि, देवर्षि और यहाँ पर ब्रह्मर्षि, तो ये हो गए। इसके बाद आ जाता है स्वर संधि में तीसरी संधि।
वृद्धि sandhi. वृद्धि sandhi में यदि आ और आ के बाद ए, ऐ, ओ, अ स्वर आए तो इन दोनों को मिलाकर क्रमशः क्या बन जाता है वो देख लें। तो यहाँ पर छोटा आ या बड़ा आ के बाद क्या आए, ए या आय आए तो आय बन जाता है। क्या बन जाता है, आय। अगर छोटा आ या बड़ा आ के बाद ओ या औ आए तो क्या बन जाता है, औ बन जाता है। तो इस तरह से ये है। आगे आप देख लें, ट्रिक यहाँ पर दी गई है, यदि एक मात्रा से दो मात्राएं हो जाएं तो वृद्धि sandhi होगी। मतलब जहाँ पर एक मात्रा जैसे अ की है, अ यहाँ पर दिया गया है, अ की जगह पे यहाँ पर डबल मात्रा हो जाए, डबल मात्राएं कुछ इस तरह से हो जाएं तो आपकी जो है यहाँ पर वृद्धि sandhi हो जाएगी। जैसे सदैव, जैसे यहाँ पर दिया गया सदैव, जैसे सदा प्लस एव, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं छोटा आ प्लस ए बराबर दो यहाँ पर मात्राएं बन गई, तो क्या हो गया, यहाँ पर हो गई वृद्धि sandhi. तथा एव, तथा प्लस एव, इसी तरह एकाएक, एक प्लस एक, मतलब यहाँ पर आ और ए के मिलन से यहाँ पर बना है, ये मात्रा बन गई, तो यहाँ पर ये हो गया था एकाएक। तो एकाएक में यहाँ पर कौन सी sandhi हो गई दोस्तों, यहाँ पर हो गई वृद्धि sandhi आपकी। आगे यहाँ पर दिए गए हैं कुछ उदाहरण, वो आप देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें आप। और ये जो पीडीएफ है मैं जल्द ही टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कराऊंगा, तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आगे आप दोस्तों देख लें, आओ, आओ की मात्रा का नियम यहाँ पर दिया गया है, जैसे बनौषध, बन प्लस औषध, यहाँ पर छोटा आ प्लस आओ, इसके मेल से क्या बना है, आओ, तो यहाँ पर इसके और इसके मेल से सिंपली आओ बन गया है। तो इसी तरह से आगे आप देख लें, ये उदाहरण दिए गए हैं। इसके बाद आपकी आ जाती है swar sandhi का चौथा पॉइंट, यण sandhi. तो यण sandhi में क्या है, या तथा व से पहले अगर आधे अक्षर आए तो यण sandhi होती है। या या बा, जैसे या आ या बा से पहले अगर यहाँ पर कोई भी आधा अक्षर आ जाए, जैसे यहाँ पर बा से पहले आधा ना आ जाए या या से पहले आधा ता आ जाए, तो यहाँ पर क्या होगा, यण sandhi. ये ट्रिक है इसकी दोस्तों। और sandhi का नियम क्या कहता है, तो ये कहता है यदि छोटी ई बड़ी ई छोटा उ बड़ा उ ऋ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो दोनों को मिलाकर क्रमशः क्या बनता है, तो आप देख लें, जैसे यहाँ पर छोटी ई बड़ी ई, इसके बाद यहाँ पर एक भिन्न स्वर आ गया आ, छोटा आ आ गया, तो यहाँ पर क्या बन गया, या। इसी तरह से छोटी ई प्लस बड़ी ई प्लस यहाँ पर बड़ा आ आ गया, तो क्या बन गया दोस्तों, या बन गया, या। तो ये वाला या बन गया। अगर छोटी ई प्लस बड़ी ई प्लस यहाँ पर उ आ गया, यहाँ पर अगर उ जोड़ दिया गया तो यहाँ पर क्या बन गया, यू जोड़ दिया गया। तो इसी तरह से दोस्तों वा का नियम ये दिया गया है और ऋ का नियम ये दिया गया है। वा के नियम में क्या है, अगर उ या उ के बाद यहाँ पर क्या आ जाए, यहाँ पर आ जाए छोटा आ, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, वा बन जाएगा। अगर इसी के स्थान पर उ या उ के बाद बड़ा आ जाए तो यहाँ पर बा में यहाँ पर डंडा लग जाएगा, मतलब बा में यहाँ पर एक मात्रा लगा दी जाएगी। इसी तरह से उ या उ के बाद यहाँ पर ऐ आ जाए, ऐ आ जाए तो क्या हो जाएगा, वे हो जाएगा। इसी तरह से ऋ का नियम ये कहता है, अगर ऋ के बाद यहाँ पर बड़ा आ आ गया, यहाँ पर हो जाएगा त्रा। तो इस तरह से ये नियम हो गए सभी के। तो आगे देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर सभी वर्गों के उदाहरण दिए गए हैं, तो वो भी आप देख लें। या वर्ग का उदाहरण अत्यधिक, अति प्लस अधिक, तो इस तरह से ये सब उदाहरण दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। अत्यधिक में ई प्लस ई के मेल से यहाँ पर या बन गया है, जैसे अति में यहाँ पर छोटी ई है और अधिक में छोटा आ है, तो ई और आ के मिलन से बना है या, इसीलिए हो गया है अत्यधिक। और नियम कहता था वहां पर, मतलब नियम क्या trick थी, trick कहती थी अगर आधा अक्षर आ जाए या अथवा वा के पहले यहाँ पर आधा अक्षर आ जाए तो वहां पर आपकी कौन सी sandhi हो जाती है, तो वहां पर आपकी हो जाती है यण sandhi. ठीक है दोस्तों, आगे आप देख लें, यहाँ पर इसका नोट दिया गया था तो वो सिंपली आप पढ़ लें। यदि या वर्ग से पहले आधे वर्ण हों तो उनमें छोटी ई की मात्रा बदलकर लिख देते हैं तथा अगले वर्ण में छिपा हुआ वर्ण लिख देते हैं। जैसे अत्यधिक में यहाँ पर दिया गया है, अत्यधिक में जैसे ता है, ता की यहाँ पर छोटी मात्रा लगा दी और यहाँ पर जो ये है आधा ता है, ये इसकी इसे मात्रा में यहाँ पर बदल दिया इसके साथ, और जो यहाँ पर बाकी है उसे अधिक करके लिख दिया, उसमें आ जुड़कर यहाँ पर लिख दिया दोस्तों। आगे आप देख सकते हैं इत्यादि, यद्यपि, यदि प्लस अपि, उपरयुक्त, ऊपरी प्लस युक्त, तो इस तरह से वा वर्ग के उदाहरण दिए गए हैं। अन्वय, अन्वय में अनु प्लस आय, जैसे उ प्लस छोटा आ क्या बन गया, वा बन गया। तो इसी तरह से दोस्तों ये बना है। इसके उदाहरण आप देख लें, ये बहुत सारे दिए गए हैं। स्वच्छ, स्वागतम, अन्वेषण, तो ये उदाहरण दिए गए हैं। और त्रा का उदाहरण दिया गया है। त्रा का क्या उदाहरण दिया गया है, जैसे पित्राज्ञा, पितृ प्लस आज्ञा क्या हो गया, पित्राज्ञा। तो इस तरह से आपका हो गया। इसी तरह से मात्राज्ञा। इसके बाद दोस्तों आ जाती है अयादि sandhi, लास्ट sandhi है आपकी स्वर sandhi में लास्ट sandhi अयादि sandhi. अगर तीन अक्षरों के बीच या अथवा वा हो तो वहां पर अयादि sandhi होगी। ये trick है, trick में आप समझ सकते हैं, मतलब दो अक्षर होंगे और उसके बीच में यहाँ कहीं पर या अथवा वा है तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा अयादि sandhi. आगे यहाँ पर नियम दिया गया है, यदि जहाँ पर या हो तो वहां पर ए और आई हो जाता है, और जहाँ पर वा हो तो वहां पर ओ या औ हो जाता है। जैसे अब ओ या अ ये होते कहाँ पर हैं तो ये आप देख लें, जैसे नयन में ने प्लस अन, इसी तरह से नायक में नय प्लस अक, ये या का नियम है, या का नियम है ये। तो या के नियम में ये हो जाता है, जैसे अभी आपको मैंने बताया यहाँ पर ए या आई हो जाता है। तो इसी तरह से आप देख लें, जैसे गायक में गए प्लस अक, गायिका में गए प्लस इका। इसी तरह से बा का नियम दिया गया है, पवन में प प्लस अन, भवन में भो प्लस अन, भावुक में भव प्लस उक। तो इस तरह से ये वा का नियम हो गया। बा के नियम के बाद आ जाता है आपका vyanjan sandhi. vyanjan sandhi यहाँ पर दिया गया है, जिस पर यहाँ पर बिंदी लगी हो, इस तरह चंद्र बिंदी लगी हो, तो वहां पर क्या होता है, चंद्र बिंदी वाले में vyanjan sandhi होता है। तो व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है तो वहां पर क्या होता है, vyanjan sandhi. मतलब स्वर प्लस व्यंजन या व्यंजन प्लस व्यंजन मिलकर vyanjan sandhi का निर्माण करते हैं। तो दोस्तों आगे आप देख लें यहाँ पर, जिसमें डेढ़ यानी एक सही एक बटा दो व्यंजन आए तो वहां पर vyanjan sandhi होगी।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं संसार में सम प्लस सार, संपूर्ण में सम प्लस पूर्ण, ये उदाहरण दिए गए हैं व्यंजन संधि के। आगे त संबंधी नियम, त संबंधी कौन से नियम है? त के बाद यदि कोई ला, मतलब त के बाद यदि कोई ला हो तो ता को आधा ला यानी आधा ला, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जैसे यहाँ पर पहले से लिखा हुआ है तो वहाँ पर आधा ला के रूप में परिवर्तित कर देंगे। तो दोस्तों आप देख लें, तत् प्लस लीन तल्लीन, उत प्लस लेख उल्लेख, उत प्लस लंघन उल्लंघन, खत प्लस लास खल्लास, उत प्लस लास उल्लास। और ता का यह नियम दिया गया है, ता के बाद यदि कोई चा या छा हो तो ता का आधा जो है वो चा में परिवर्तित, आधे चा में परिवर्तित हो जाता है। से उत प्लस चारण उच्चारण, सत प्लस चरित्र सचरित्र, तो ये हो गया। और ता के बाद यदि कोई जा और झा आए तो वहां पर ता का आधा यानी आधा जा, ता को किसमें बदलते हैं, आधे जा में बदलते हैं, ता को आधे जा में बदल देते हैं। तो जैसे उज्जवल में आधा जा और आधा जा होता है, इस तरह से आप देख लें। सत प्लस जन यानी सज्जन, उत प्लस जैन यानी उज्जैन, उत प्लस ज्वल उज्ज्वल, उत प्लस झटिका उज्झटिका, इसी तरह से आपके दिए गए हैं। अगला नियम है ता का। ता के बाद यदि कोई हा हो तो यहाँ पर क्या किया जाता है, तो ता का दा तथा हा को आधा धा में बदल देते हैं। मतलब जो सिंपली आपका जो ता है वो दा में बदल जाएगा और जो हा है वो धा में बदल जाएगा, वो भी आधा धा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उत प्लस हार उद्धार, तत् प्लस हित तद्धित, उत प्लस हित उद्दित। तो इस तरह से आपके हो गए। अब छ का नियम यहाँ पर दिया गया है, छ से पहले कोई लघु स्वर हो तो वहां पर छ से पहले आधा चा यानी यहाँ पर आधा चा, इस तरह से आधा चा में परिवर्तित हो जाएगा। अनुच्छेद, अनुच्छेद में क्या होता है, अनु प्लस छेद, विच्छेद में क्या होता है, बी प्लस छेद। ये उदाहरण दिए गए हैं, ये आप देख लें। आगे यहाँ पर नियम ये दिया गया है यहाँ पर, तो नियम ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। यदि यहाँ पर दिया गया है किसी वर्ग का पहला वर्ण का च ट त प, तो ये वर्ग यहाँ पर है आपके, अगर इसमें से किसी का पहला वर्ण पांचवें वर्ण से हो तो वर्ग का पहला वर्ण अपने ही वर्ग का पांचवा वर्ण में बदल जाएगा, पांचवें वर्ण में बदल जाएगा। तो दोस्तों ये आपका नियम हो गया। ये परिवर्तित किसमें हो गया, जैसे का है वो डा में, चा है वहाँ में, टा है डा में, ता है ना में, पा है मा में। मतलब सिंपली मतलब यह है जो प्रथम वर्ग है वो पांचवें वर्ग में परिवर्तित हो जाएगा। आगे दोस्तों ये उदाहरण दिए गए हैं, ये भी आप देख लें। जैसे तत् प्लस मय तन्मय, उत प्लस मुख उन्मुख, ये उदाहरण हो गए। वर्ग से पहले वर्ण का जो है तीसरे वर्ण में परिवर्तन, ये होता है नियम एक। यदि किसी वर्ग का पहला वर्ण जैसे क च ट त प का मेल किसी स्वर या तीसरे या चौथे वर्ण से हो तो यहाँ पर क्या हो जाता है, या र ल व में से किसी एक वर्ण में हो तो वर्ग का पहला वर्ण अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाता है। अब किसमें बदल जाता है ये हम आपको दिखा दें। जैसे का है वो गा में बदल जाएगा, चा है जा में, टा है डा में, ता है दा में, पा है बा में, इस तरह से ये बदल जाएंगे।
आगे इसके उदाहरण दिए गए हैं दोस्तों, तो वो आप देख लें। उदाहरण सत प्लस गुण यानी सदगुण, भगवत प्लस गीता भगवत गीता, ये उदाहरण हो गए। इसी तरह से आगे के उदाहरण आप देख लें। इसके बाद आती है आपकी visarg sandhi. visarg sandhi अंतिम sandhi है। visarg sandhi के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है visarg sandhi कहलाती है। मतलब विसर्ग के बाद कोई स्वर आ जाए या कोई व्यंजन आ जाए, तो स्वर या व्यंजन, तो यहाँ पर जो मतलब परिवर्तन होगा तो ये होगा visarg sandhi. तो यदि यहाँ पर दिया गया नियम, यदि विसर्ग से पहले छोटा आ और बड़ा आ को छोड़कर कोई भिन्न स्वर आए और बाद में बड़ा आ छोटी ई बड़ी ई उ उ अथवा तीन चार पांचवा वर्ण, मतलब तीसरा चौथा या पांचवा वर्ण आए, पांचवें वर्ग का जो कोई भी वर्ण आए, तो यहाँ पर या रा ला बा में से कोई एक वर्ण आए तो विसर्ग का रा यानी आधे रा में यहाँ पर परिवर्तन हो जाता है दोस्तों, मतलब मात्रा में। अब किस तरह से होता है ये देख लें, ट्रिक है। मतलब विसर्ग यहाँ पर दिया गया है, कोई भी विसर्ग है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो दो बिंदी लगी होती हैं का आधे रा में परिवर्तन हो जाता है। यहाँ पर सिंपली कहने का मतलब बस इतना ही है, ये पूरे का मतलब बस इतना ही है। यहाँ पर जो यहाँ पर विसर्ग होगा उसका आधे रा में यहाँ पर परिवर्तन हो जाएगा, या जो आपका रा होगा या इसका विसर्ग में परिवर्तन हो जाएगा, इतना बस मतलब है यहाँ पर। मतलब विसर्ग का रा में, ये मतलब यहाँ पर आधे रा में, और जो आधा रा होगा उसका विसर्ग में, मतलब एक दूसरे के उल्टे अपोजिट, इतना कहने का यहाँ पर मतलब है। आशीर्वाद में आशी प्लस बाद, आशीर्वाद, नीवल का निर्बल, धोवल का दुर्बल। तो इस तरह से आपके उदाहरण दिए गए, स्क्रीनशॉट ले लें। यदि आधे आधे स स स मतलब तीनों सा आधे हों तो visarg sandhi होगी। इस तरह से अगर सा कहीं पर आपको दिख जाते हैं तो वहां पर visarg sandhi होगी। आगे दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर इसकी ट्रिक दी गई है, जैसे कोई लघु स्वर आए, छोटा आ छोटी ई, या यहाँ पर उ आ जाए, छोटा आ छोटी ई या उ, और उसके बाद अगर बीच में आधा सा आ जाए, लेकिन बशर्ते यहाँ पर बाद में क्या होना चाहिए, चा घा और सा, इनमें से कोई अक्षर होना चाहिए, और उसके बीच में अगर ये वाला आधा सा आ जाता है तो यहाँ पर जो है परिवर्तन हो जाता है, और ये जो होता है आपका यहाँ पर क्या हो जाता है, ये आपका हो जाता है यहाँ पर visarg sandhi. तो दोस्तों इसी तरह से हरिश्चंद्र में आप देख सकते हैं, हरि प्लस चंद्र हरिश्चंद्र, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हरि है, यहाँ पर ये आया है हरि, तो यहाँ पर पहले आया है आ प्लस इसके बाद आधा सा आ गया है, तो इसी तरह से आधे सा में परिवर्तन, जहां पर भी आपको आधा सा ये दिख जाए, ये वाला आधा सा दिख जाए बीच में, ये वाला आधा सा दिख जाए बीच में, या ये वाला आधा सा दिख जाए बीच में, तो समझ जाइए वहां पर क्या है, visarg sandhi है। मतलब उसमें कोई भी डाउट नहीं है, आपका visarg sandhi ही होगा। और नियम क्या कहता है, नियम कहता है यदि विसर्ग से पहले छोटा आ तथा बाद में छोटा आ अथवा तीन चार पांचवा वर्ण हो, मतलब तीसरा चौथा या पांचवा वर्ण हो, तो दोस्तों यहाँ पर जो है या रा ला बा में से कोई एक वर्ण हो तो वो ओ में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है, ओ में बदल जाता है। बस इतने का कहने का मतलब क्या है वो आपको समझना है। बस यहाँ पर जो विसर्ग है वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा, विसर्ग आपका परिवर्तित हो जाएगा ओ में, ओ में विसर्ग परिवर्तित हो जाएगा। मतलब आ के बाद में या रा ला बा में से कोई वर्ण हो तो वो आपका किसमें परिवर्तित हो जाएगा, मतलब ओ की मात्रा में परिवर्तित हो जाएगा दोस्तों। आगे यहाँ पर ओ के बाद यहाँ पर दिया गया है, जो इसके उदाहरण दिए गए हैं वो आप देख लें। मन प्लस ज प्लस मनोज यहाँ पर बन जाएगा दोनों के मिल से। मन प्लस हर मनोहर, यस प्लस दा यशोदा। तो इसी तरह से यहाँ पर सरह प्लस जा सरोज, मनः प्लस बल मनोबल। तो इस तरह से आपके उदाहरण दिए गए हैं। बया प्लस वृद्ध वयोवृद्ध, पयः प्लस धर पयोधर। इसी तरह से कुछ विशेष नियम दिए गए हैं। विसर्ग लुप्त हो जाता है यदि, मतलब कब लुप्त होता है ये आप समझ लें। यदि विसर्ग के बाद र हो, विसर्ग के बाद र हो तो क्या हो जाता है, विसर्ग जो है लुप्त हो जाता है और उससे पहले स्वर दीर्घ हो जाता है। लघु स्वर किसमें परिवर्तित हो जाता है, दीर्घ स्वर में हो जाता है।
हो जाता है।
वाच्य को इंग्लिश में दोस्तों वॉइस कहते हैं और वॉइस शब्द ये आपने अवश्य सुना होगा और इसकी परिभाषा क्या है तो वो हम देख लेते हैं। जिस क्रिया से यह पता चले कि किस वाक्य में कर्ता, कर्म या भाव में किसकी प्रधानता है, मतलब जिससे ये पता चले कि यहाँ पर जो कर्ता, कर्म या भाव में से किस एक की जो है वो प्रधानता है, उसे क्या कहते हैं, उसे वाच्य कहते हैं। मतलब जहाँ पर कोई सेंटेंस बोला जाए और वहाँ पर उसे ये पता चले कि किस एक की वहाँ पर प्रधानता है, मतलब कर्ता की है या कर्म की है या भाव की है, तो उसी को वहाँ पर वाच्य कहते हैं। और वाच्य कितने प्रकार के होते हैं, तो वाच्य तीन प्रकार के होते हैं। इंग्लिश में आपने पढ़े होंगे एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, तो उसी तरह से यहाँ पर है। जो कृतवाच्य है तो उसे कहते हैं एक्टिव वॉइस, जो कर्मवाच्य है उसे कहते हैं पैसिव वॉइस, और जो आपका भाववाच्य है उसे कहते हैं इंप्रेसिव वॉइस। तो ये आपका हो गया, मतलब आपकी ये परिभाषा हो गई। परिभाषा एक बार फिर से देख लें। जिस क्रिया से यह पता चले कि किस वाक्य में कर्ता, कर्म या भाव में किसी एक की प्रधानता हो, मतलब जिस वाक्य में यहाँ पर यह कंफर्म हो जाता है कि वहाँ उस सेंटेंस में किस एक की प्रधानता है, कर्ता, कर्म या भाव, तो जो जिसकी वहाँ पर प्रधानता होगी उसे ही वहाँ पर वाच्य कह देंगे। और दोस्तों ये जो है तीन प्रकार के होते हैं, कर्मवाच्य, कर्तवाच्य और भाववाच्य। तो ये आपके हो गए। इसके आगे कृतवाच्य, कृतवाच्य में मतलब इसकी परिभाषा क्या है, जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है, ठीक है, जहाँ पर क्या हो, कर्ता की प्रधानता हो, तो उसे क्या कहते हैं, कृतवाच्य कहते हैं। कर्ता यहाँ पर जिस तरह से आप देख सकते हैं उदाहरण भी दे रखे हैं, राम पत्र लिखता है। राम पत्र लिखता में क्या है, जो राम शब्द है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका जो है, यहाँ पर राम की प्रधानता है, तो यहाँ पर क्या हो गया, आपका कृतवाच्य हो गया। और साथ साथ यहाँ पर दिया गया है और क्रिया का सीधा संबंध कर्ता से हो। यहाँ पर अगर बात करें तो लिखना का जो सीधा संबंध है किससे है, राम से है, तो आपका ये कृतवाच्य हो गया। और नोट यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ कर्ता की प्रधानता और क्रिया का सीधा संबंध कर्ता से हो रहा है, अतः यह कृतवाच्य होंगे। आगे यहाँ पर मोहन गाना गाता है, तो यहाँ पर गाता का जो संबंध है वो सीधा मोहन से है, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका हो गया कृतवाच्य। आगे रीना स्कूल जाती है, रीना स्कूल जाती में क्या, जाना जो है वो सीधा रीना से संबंध है, मतलब रीना स्कूल जा रही है तो इसका संबंध रीना से ही होगा, मतलब स्कूल नहीं जा रहा है ना, रीना स्कूल जा रही है, रीना स्कूल जा रही है, तो यहाँ पर क्या हो गया, कृतवाच्य। आगे आपका है कर्मवाच्य। कर्मवाच्य में क्या होता है, जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता हो वह क्रिया का सीधा संबंध कर्म से हो, ठीक है। यहाँ पर मतलब आप समझिए, बात को समझिए, उससे आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा।
जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता हो, मतलब जिस कार्य को वहां पर किया जा रहा है अगर उसकी प्रधानता हो तो वहां पर आपका हो जाएगा कर्मवाच्य, ठीक है। और अगर यहाँ पर क्रिया का जो है सीधा संबंध किससे हो, कर्मवाच्य से हो, तो क्या होगा आपका, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर कर्मवाच्य। जैसे राम रेलगाड़ी से दिल्ली जाता है, राम रेलगाड़ी से दिल्ली जाता है, तो यहाँ पर जो से है मतलब रेलगाड़ी के द्वारा जाता है या से जाता है। सबसे पहले इसकी आप पहचान देख लें, कर्मवाच्य में सबसे ये नॉर्मल होता है, आप ये पहचान देख लें, से या ने आया हो या के द्वारा आया हो, तो जिस सेंटेंस में ये आया हो वहां पर आप समझ जाइए वहां पर कर्मवाच्य है। तो दोस्तों आगे यहाँ पर ये उदाहरण दिए गए हैं, जैसे राम रेलगाड़ी से दिल्ली जाता है, राम रेलगाड़ी से दिल्ली जाता है, तो यहाँ पर से आ गया तो आपका हो गया यहाँ पर कर्मवाच्य। इसी तरह फैक्ट्री बंद करा दी गई, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो क्रिया का है वो सीधा संबंध है कर्म से, क्रिया का यहाँ पर सीधा संबंध कर्म से है, तो यहाँ पर मतलब बंद कराना, बंद करा दी गई, इस क्रिया का संबंध सीधे कर्म से है, कराने से, बंद कराने से, तो यहाँ पर आपका क्या हो गया, आपका हो गया कर्मवाच्य। मतलब यहाँ पर जो लिखा गया है तो लिखा क्या गया है, पत्र लिखा गया है, और लिखने का जो संबंध है वो सीधा किससे है, पत्र से है, तो यहाँ पर आपका क्या हो गया, आपका हो गया कर्मवाच्य। और पहचान के लिए ये इसलिए बता दिया गया है यहाँ पर, अगर किसी वाक्य में आपको ये दिख जाता है से या ने या के द्वारा, तो वहां पर आपका कर्मवाच्य हो जाएगा। तो इसी तरह से भाववाच्य, अगला आपका है भाववाच्य। भाववाच्य में क्या है दोस्तों, जिस वाक्य में कर्ता गौण अर्थात कर्ता व कर्म गौण हो, मतलब जहां पर कर्ता व कर्म गौण हो लेकिन भाव की प्रधानता हो, कर्ता कर्म गौण हो लेकिन वहां पर क्या हो, भाव की प्रधानता हो तथा क्रिया का सीधा संबंध भाव से हो, तो वहां पर क्या कहलाता है, भाववाच्य कहलाता है। तो आगे दोस्तों यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं, मुझसे उठा नहीं जाता, मुझसे पला नहीं जाता, मुझसे खाया नहीं जाता। तो इस तरह से दोस्तों ये आपके उदाहरण के भेद होते हैं।
यहाँ पर जो पद
तो पद के भेद होते हैं पांच। अब पांच कौन कौन से होते हैं, तो संज्ञा से लेकर अव्यय तक होते हैं। तो पहला संज्ञा, दूसरा सर्वनाम, तीसरा विशेषण, चौथा क्रिया, पांचवा अव्यय। सबसे पहले यहाँ पर संज्ञा, संज्ञा की परिभाषा दी गई है, ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ये तो लगभग सभी को पता होता है। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान तथा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। मतलब कोई भी प्राणी है उसके नाम को, या कोई भी वस्तु है या कोई स्थान है तो उसे जो है यहाँ पर संज्ञा कहते हैं। मतलब इसे बांटा कितने आधार पर गया है, तो सबसे पहले व्युत्पत्ति के आधार पर जो संज्ञा तीन प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। आगे अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर होती है पांच प्रकार की, कौन कौन सी होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, द्रव्यवाचक और भाववाचक। तो यह आपका हो गया। कितने आधार पर होती है, तो यहाँ पर दो आधार पर अभी दिया गया है, दिया गया है व्युत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार की और अर्थ के आधार पर पांच प्रकार की। और कौन कौन सी ये आपको देख लेना है, या यहाँ पर दिया गया, आप स्क्रीनशॉट ले लें। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? वह संज्ञा जो एक व्यक्ति और एक वस्तु और एक स्थान के बारे में बोध कराती है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। वह संज्ञा जो एक व्यक्ति या एक वस्तु या एक स्थान के बारे में बोध कराती है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। नोट यहाँ पर दिया गया है, जो एक से अधिक के बारे में बोध कराती है तो वह जातिवाचक संज्ञा कहलाती है। मतलब जो एक के बारे में बोध कराए तो उसे व्यक्तिवाचक, और जो एक से ज्यादा के बारे में तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम जातिवाचक। सबसे पहले यहाँ पर इसके उदाहरण देख लेते हैं, जैसे गंगा, हिमालय, रामपुर, भारत, पवन, पाकिस्तान, काला सागर, सूर्य, ये क्या है? ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जातिवाचक संज्ञा क्या होते हैं? जैसे यहाँ पर वह संज्ञा जो एक जाति या वर्ग के बारे में बोध कराती है, क्या कहलाती है? संज्ञा कहलाती है। कौन सी संज्ञा? जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा कहलाती है। जैसे कोई भी पद का नाम हो तो वो आपका जातिवाचक संज्ञा में आएगा, या कोई व्यवसाय का नाम हो तो भी जातिवाचक संज्ञा में आएगा, संबंध कोई भी हो तो वो भी जातिवाचक संज्ञा में आएगा, प्राकृतिक आपदा वो भी आपकी जातिवाचक संज्ञा में आती है, और फर्नीचर कोई भी हो तो उसका नाम भी जो है जातिवाचक संज्ञा में आता है। जैसे एस डी एम या डी एम या उपसभापति। इसी तरह से व्यवसाय में डॉक्टर, वकील, शिक्षक, मोची, ठेकेदार, ये जो हैं ये सभी आपके जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। संबंध पापा, दादा, दादी, चाचा, चाची, ताऊ, बुआ, फूफा, ये जो है सब जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। प्राकृतिक आपदा जैसे आंधी, तूफान, वर्षा, सुनामी, ज्वालामुखी, भूकंप, ये जो है आपके जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। फर्नीचर में जैसे स्टूल, कुर्सी, मेज, ये सब हैं आपके जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। इसके बाद आपका है समूहवाचक संज्ञा। वह संज्ञा जो एक समूह या वर्ग के बारे में बताए, एक समूह वर्ग के बारे में बताए, तो वहां पर आपका हो जाता है समूहवाचक संज्ञा। क्या हो जाता है? समूहवाचक संज्ञा। जैसे कक्षा, कक्षा में एक विद्यार्थी नहीं बैठता है, कक्षा में आप देखते होंगे बहुत सारे सौ सौ की कक्षा लगती हैं, सौ सौ विद्यार्थियों की या कुछ ज़्यादा की या कुछ कम की। तो इस तरह से जहाँ पर एक समूह होता है तो वहाँ पर होता है समूहवाचक संज्ञा। तो इसी तरह से सेना, इसी तरह से संगठन, इसी तरह से अधिकारी, पुलिस, बारात, मंच, पुस्तकालय। पुस्तकालय में बहुत सारी पुस्तकें रखी होंगी, तो ये आपका हो गया समूहवाचक संज्ञा। इसके आगे दोस्तों देख लेते हैं तो आपका आ जाता है द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होता है? वह संज्ञा जिसे मापा व तोला जा सके तो उसे कहते हैं द्रव्यवाचक संज्ञा, जिसे मापा तोला जा सके और साथ साथ जिसका जो है यहाँ पर गिना ना जा सके, जिसे गिना ना जा सके मतलब जिसे कि काउंटिंग ना की जा सके, तो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। तो जैसे यहाँ पर दूध, दूध को आप यहाँ पर माप सकते हैं, माप और सकते हैं और तोल भी सकते हैं साथ साथ, लेकिन इसे दोस्तों गिन नहीं सकते, तो ये आपका हो गया द्रव्यवाचक संज्ञा। इसी तरह से मक्खन, चावल, दही, लकड़ी, गेहूं, सोना, घी, तेल, चांदी, कपड़ा, चाय, पीतल, पनीर, पानी, ये जितनी भी चीज़ें हैं इन्हें आप माप सकते हैं और तोल भी सकते हैं, लेकिन दोस्तों इन्हें जो है आप गिन नहीं सकते, तो ये आपकी हो जाएंगी द्रव्यवाचक संज्ञा। इसी तरह से भाववाचक संज्ञा, वह संज्ञा जो गुणधर्म, स्वभाव या भाव के बारे में बोध कराती है भाववाचक संज्ञा कहलाती है। जैसे कोई भी है आपके भाव के बारे में बोध कराए, या, या आप अच्छे हैं या आप बुरे हैं या आप बहुत अच्छे हैं, तो उसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा। जैसे क्रोध है, क्रोध एक मतलब भाव का बोध कराता है, ये भाव का बोध कराता है कि क्रोध, आदमी क्रोधी है, तो वो क्या हो जाता है, वहाँ पर एक भाववाचक संज्ञा हो जाता है। इसी तरह से ईमानदारी, लोग कहते हैं वो व्यक्ति बहुत ईमानदार है, उसने मेरे पचास रुपए गिर गए थे, उसे मिले थे, उसने मुझे दे दिए, तो इस तरह से आपका ये हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। आगे यहाँ पर इसी तरह से गरीबी, हया, चुभन, दया, सुंदरता, ईर्ष्या, ममत्व, मिठास, खुजली, गुरुत्व, जलन, ये जो है भाववाचक संज्ञा होते हैं। इसी तरह से दोस्तों आगे दिया गया है सर्वनाम। सर्वनाम क्या होता है? तो सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ होता है सबका नाम, जो सबका नाम, सर्व मतलब सबका और नाम मतलब नाम, तो यहाँ पर सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ हो जाता है सबका नाम। सबका नाम इसका जो है शाब्दिक अर्थ। इसके आगे परिभाषा, परिभाषा देख लेते हैं। तो जो शब्द संज्ञा के एक स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। Hindi में सर्वनामों की संख्या कितनी होती है? ये होती है ग्यारह। एक बार परिभाषा फिर से देख लें। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। इनकी Hindi में संख्या ग्यारह होती है। सर्वनाम के भेद या प्रकार, तो सबसे पहले यहाँ पर ये छह प्रकार दिए गए हैं। निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम। तो इनकी पहचान कैसे करेंगे? जैसे निश्चयवाचक सर्वनाम में आपको यह देखने को मिल जाएगा यह, वह, ये, वे, कहीं पर है तो आपका निश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक मतलब किसी के बारे में नहीं पता है, निश्चित नहीं है, तो वहां पर आप निश्चय करेंगे कोई या कुछ, कहीं पर दिख जाए तो अनिश्चयवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम में आपको यह सिंपली चिन्ह लगा मिल जाएगा प्रश्नवाचक का। आगे संबंधवाचक जो, सो, जिसका, जिसकी, ये दिए हुए हैं तो आपका संबंधवाचक सर्वनाम। स्वयं, आप, खुद, उत्तम, मध्यम, अन्य, ये जो है आपके पुरुषवाचक सर्वनाम में आते हैं। सबसे पहले निश्चयवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनामों में किसी निश्चित वस्तुओं के होने का बोध होता है तो उन्हें ये निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब जहाँ पर निश्चित वस्तुओं के होने का बोध हो तो वहाँ पर क्या होगा, निश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे यह मेरी कार है, यह मेरी कार है, वहाँ पर मतलब साफ पता चल रहा है, वो बता रहा है कि ये मेरी ही कार है, किसी अन्य की नहीं है, तो यहाँ पर हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम। वह मेरा घर है, तो यहाँ पर वह क्या इशारा कर रहा है कि वह मेरा घर है, मतलब यहाँ पर किसी अन्य का घर नहीं हो सकता ना, क्योंकि वह उसका घर हो गया, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका निश्चयवाचक सर्वनाम।
कौन सा? निश्चयवाचक सर्वनाम। आगे दोस्तों इसी तरह से उदाहरण दिए गए हैं, वे तुम्हारे पति हैं। आगे अनिश्चयवाचक सर्वनाम क्या होता है? जिन सर्वनामों में किसी निश्चित वस्तु के होने का बोध न हो तो वह अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे कोई, कुछ आदि, मतलब कहीं पर कोई या कुछ आया हो तो आप समझ जाइए वहां पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। जैसे चने में कुछ गिर गया है, मतलब वहां पर निश्चित नहीं है क्या गिरा है, मतलब धूल का कण गिरा है या वहां पर मक्खी गिरी है या कुछ भी गिरा है, तो वहां पर कुछ क्लियर नहीं है ना, तो वहां पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम। रीना को कोई मिल गया है, वहां पर ये कंफर्म नहीं है कि उनके फूफा मिले हैं, ताऊ मिले हैं, दादा मिला है, ये मतलब कोई भी मिला है, तो वहां पर ये निश्चित नहीं है ना, तो यहाँ पर ये हो गया अनिश्चयवाचक सर्वनाम। ये हो गया आपका। आगे प्रश्नवाचक सर्वनाम, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम ये लगभग सब जानते हैं, क्योंकि जहाँ पर कोई भी प्रश्न पूछा जा रहा हो, जैसे मैं अभी आपसे पूछूं आप इस समय क्या कर रहे हैं, तो आप तो सिंपली बात है ये है कि आप अभी पढ़ रहे हैं। तो अगर कोई आपसे पूछे आप अभी क्या कर रहे हैं, तो ये मतलब एक उन्होंने प्रश्न किया है आपसे, तो वहां पर हो जाता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन वाक्यों में किसी प्रकार का प्रश्न पूछने का बोध हो तो वहां प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है। और इनमें शब्द कौन कौन से आते हैं, तो क्या, क्यों, कब, कहाँ, ये जहां पर भी शब्द आ जाएं तो वहां पर प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है। तो जैसे आप देख सकते हैं, क्या खा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, तो ये जो है प्रश्नवाचक सर्वनाम में आते हैं। तो मतलब क्या, क्यों, कब, कैसे, ये आपको दिख जाए तो वहां पर दोस्तों आपका ये हो जाता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। आगे संबंधवाचक सर्वनाम क्या होता है, तो जिन सर्वनामों में किसी के संबंध होने का बोध हो और पहला वाक्य दूसरे वाक्य पर आधारित हो तो वहां पर संबंधवाचक सर्वनाम कहलाता। दोस्तों आपको समझना है, रटना नहीं है, समझना है। और एग्जाम में कोई भी प्रश्न आए वो आप उसको आसानी से कर पाएं बिना किसी दिक्कत के। तो जैसे यहाँ पर दिया गया संबंधवाचक सर्वनाम में जो आए या सो आए या जिसका, जिसकी, उसका, उसकी, जैसा, वैसा, ये मतलब अगर आता है तो वहां पर आपका होता है संबंधवाचक सर्वनाम। कैसे होगा, जैसे जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो यहाँ पर संबंध बताया गया है ना, जिसकी लाठी है उसी की भैंस है, तो यहाँ पर वो व्यक्ति एक ही है। तो यहाँ पर अभी कहा गया, आप देख सकते हैं, जिस किसी के संबंध होने का बोध हो और पहला वाक्य दूसरे वाक्य पर आधारित हो। अगर यहाँ पर जिसकी लाठी ना होती तो अगर यहाँ पर ये ना होता तो उसकी भैंस, इसका कोई चांस ही नहीं बनता ना दूसरे वाक्य का पहले वाक्य से मेल खाने का। तो यहाँ पर जिसकी लाठी है उसी की भैंस, तो ये जो है दूसरा वाक्य है पहले पर आधारित है, तो पहले पर आधारित हो गया, इसलिए आपका हो गया संबंधवाचक सर्वनाम। जैसा देश वैसा वेश, तो ये हो गया संबंधवाचक सर्वनाम। आगे अगर बात करें तो जैसी करनी वैसी भरनी, ये आपका हो गया संबंधवाचक सर्वनाम।
आगे दोस्तों देख लेते हैं तो निजवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनामों से स्वयं के द्वारा किए गए कार्य का बोध हो तो वहां पर निजवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे जहां पर आप, स्वयं, खुद ऐसे शब्द आए तो वहां पर होता है निजवाचक सर्वनाम। जैसे आप भले तो जग भला, और यहाँ पर क्या बोला गया है, जिन सर्वनामों में स्वयं के द्वारा किए गए कार्य का बोध हो, तो यहाँ पर स्वयं के द्वारा यह कार्य किया गया है, आप भले, आप भले तो जग भला, तो यहाँ पर आपका हो गया निजवाचक, मतलब ये खुद के लिए कहा गया ना, आप भले तो जग भला। तो दोस्तों ये हो गया आपका निजवाचक सर्वनाम। आगे देख लेते हैं तो इसके आगे पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम में ये होते हैं आपके उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। अन्य पुरुष और मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में ये पहचान भी दी गई है। जैसे मैं, मेरा, मेरी, हम, हमारा, हमारी, तो ये हैं उत्तम पुरुष में आते हैं। मध्यम पुरुष में तुम, तुम्हारी, तुम्हारा, तुमसे और तुम, तुमको, तो ये जो है आपके मध्यम पुरुष में। अन्य पुरुष में कौन से आते हैं, तो यह, वह, ये, वे, तो ये आते हैं अन्य पुरुष में। इसके आगे दोस्तों देख लेते हैं तो दोस्तों इसके बाद आपका अभी ये संज्ञा और सर्वनाम ये दोनों कंप्लीट हो गए। अब आपका है विशेषण। जो शब्द संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए तो उसे विशेषण कहते हैं। विशेषण अब होता क्या है, तो विशेषण में क्या क्या होता है, तो सबसे पहले विशेषण, जो शब्द विशेषता बताता है तो उसे विशेषण कहते हैं। विशेष क्या होता है, जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष कहते हैं। आगे दोस्तों देख लेते हैं तो विशेषण के भेद या प्रकार दिए गए हैं, जैसे सार्वनामिक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण। तो ये आपके विशेषण के जो है भेद दे दिए गए हैं या प्रकार, भेद या प्रकार का है। तो दोस्तों सार्वनामिक विशेषण, जो सर्वनाम ठीक संज्ञा से पहले आते हैं सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, मौलिक सार्वनामिक विशेषण और यौगिक सार्वनामिक विशेषण। इसके बाद संख्यावाचक विशेषण, वे शब्द जो संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं तो उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं, निश्चित संख्यावाचक विशेषण और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। उदाहरण दिया गया है, जैसे कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं, निश्चित संख्यावाचक विशेषण है, क्योंकि यहाँ पर बता दिया गया है कि आपके छात्र कितने हैं, निश्चित है ना यहाँ पर, तो आपका हो गया निश्चित संख्यावाचक विशेषण। जैसे आगे दिया गया है सुमन का सुपर टेट में पांचवा स्थान आया है, यहाँ पर भी निश्चित है क्योंकि यहाँ पर स्थान बता दिया गया है ना, टोटल जो छात्र हैं उनमें जो है पांचवा स्थान है। तो इसके आगे बारात में कुछ लोग आए हैं, अब यहाँ पर अनिश्चित संख्यावाचक होगा क्योंकि यहाँ पर अभी काउंट नहीं दिया हुआ है ना कितने लोग आए हैं, यहाँ पर पचास आए हैं या सौ आए हैं या डेढ़ सौ आए हैं, यहाँ पर टोटल निश्चित नहीं दिया है, तो हो गया अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। आगे गुणवाचक विशेषण, जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुणधर्म और स्वभाव के बारे में बोध कराते हैं, जो शब्द संज्ञा सर्वनाम के गुणधर्म या स्वभाव के बारे में बोध कराते हैं गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। अब कौन कौन से होते हैं, जैसे कालबोधक विशेषण। कालबोधक में क्या है, जैसे नया पुराना, आधुनिक प्राचीन, या ताजा या मौसमी या बासी, तो इस तरह से यह कालबोधक विशेषण है। कालबोधक विशेषण ये हो गया।
आगे रंग बोधक विशेषण, रंग तो सभी जानते हैं, तो रंग बोधक विशेषण ये समझने में कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। जैसे काला, नीला, पीला, लाल, हरा। जैसे यहाँ पर अगर कोई प्रश्न आ जाए जिसमें दिया गया हो जैसे सेब लाल होता है, इसमें अगर आपको कोई विशेषण बताना है तो ये अगर विशेषण के अंदर गुणवाचक विशेषण में बताना है तो वहां पर हो जाएगा आपका रंग बोधक विशेषण, रंग बोधक विशेषण। आगे आकार बोधक विशेषण, तिकोना, चौकोर, गोल, वर्गाकार। मतलब कहीं पर भी कोई भी प्रश्न आए जिसमें किसी भी आकार के बारे में पूछा गया हो तो वो भी आप आसानी से बता देंगे कि यहाँ पर आकार बोधक विशेषण दिया गया है। दशा में लंबा, मोटा, पतला, चौड़ा, ये दशा बोधक विशेषण हो गया। ये आपका गुण विशेषण में दिया गया है, मतलब गुण विशेषण के यहाँ पर ये पांच प्रकार दिए गए हैं जिनके अंतर्गत ये आते हैं। आगे गुणबोधक विशेषण, तो गुणबोधक विशेषण में जैसे ईमानदार, बेईमान, सुंदर, अच्छी, कपटी, या यहाँ पर अन्य तरीके के उदाहरण दिए गए हैं जैसे गद्दार। तो आगे दोस्तों परिणामवाचक विशेषण, जिन विशेषणों से संज्ञा अथवा सर्वनाम के परिणाम का बोध होता है परिणामवाचक विशेषण कहलाता है। जैसे राधा ने एक लीटर दूध पी लिया, तो यहाँ पर क्या है, परिणाम बता रहा है कि एक लीटर दूध है वो पी डाला, तो यहाँ पर एक परिणाम हुआ जो एक लीटर दूध है अब वो नहीं बचा होगा, तो यहाँ पर परिणाम निकल कर आ रहा है, तो यह आपका होगा परिणामवाचक विशेषण। इसी तरह नीलिमा की साड़ी छः मीटर लंबी है, तो यहाँ पर परिणाम बता रहा है कि छः मीटर लंबी जो है साड़ी है। इसके बाद आपका आ जाता है क्रिया। क्रिया में क्या है, परिभाषा सबसे पहले देख लीजिए। जिस शब्द से किसी काम का होना या करना पाया जाए, जिस शब्द से किसी काम का होना या करना पाया जाए तो वहां पर होता है क्रिया, उसे क्या कहते हैं, क्रिया। जैसे यहाँ पर नोट दिया गया है, क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं, धातु कहते हैं। और क्रिया का निर्माण कैसे होता है, तो धातु में न प्रत्यय जोड़ने से क्रिया का निर्माण होता है। जैसे चल, पढ़, हंस, रो, तो इनमें जो प्रत्यय है ना जोड़ा गया है तो क्या हो गया, चल का चलना, पढ़ का पढ़ना, हंस का हंसना, रो का रोना। आगे क्रिया के भेद दिए गए हैं। क्रिया के भेद में या प्रकार में यहाँ पर दो प्रकार के होते हैं। क्रिया के कौन कौन से प्रकार होते हैं तो वो आप, आपने पढ़ा होगा पहले से, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। कौन से, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। आगे दोस्तों, जिस क्रिया में कर्म हो या कर्म के होने की संभावना हो और क्रिया का प्रभाव या फल सीधे कर्म पर पड़े या कर्म की संभावना पर पड़े तो वहां पर सकर्मक क्रिया होता है। आपको बात समझनी है, जैसे कहीं कहीं पर कोई भी कर्म हो रहा है या होने की संभावना है और वहां पर जो क्रिया का प्रभाव है, क्रिया का प्रभाव है तो वो फल पर सीधा पड़े या फिर वहां पर कर्म की जो संभावना है यानी जो किया गया कार्य है तो उसकी जो संभावना है उस पर पड़े तो वहां पर क्या होगा, सकर्मक क्रिया। जैसे राम फल खाता है, राम गाना गाता है, राम पत्र लिखता है, ये उदाहरण दिए गए हैं। ये हो गया आपका क्या हो गया, सकर्मक क्रिया।
आगे दोस्तों अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया में क्या होता है, जिस क्रिया में कर्म न हो, क्रिया का फल या प्रभाव सीधे कर्ता पर पड़े तो उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। यहाँ पर ट्रिक दी गई है, जैसे अगर काम खुद पर हो तो अकर्मक क्रिया होगी, अगर काम खुद पर हो तो क्या होगी, अकर्मक क्रिया होगी। जैसे दोस्तों उदाहरण देख लेते हैं, जैसे हंसना, जागना, रोना, सोना, नाचना, ओढ़ना, पीसना। तो अगर ये आप खुद करते हैं तो वहां पर क्या होगी, अकर्मक क्रिया होगी। ये काम अगर खुद पर हो तो क्या होगी, अकर्मक क्रिया। क्रिया के अन्य भेद या प्रकार दिए गए हैं, जैसे पूर्वकालिक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, संयुक्त क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, सहायक क्रिया। तो दोस्तों ये आपके हो गए क्रिया के अन्य भेद।